सनी देउल की फिल्म बॉडडे 2 बन रही है, इस फिल्म की कास्टिंग को लेकर लगतार कुछ न कुछ अपडेट्स आ रहे हैं, खबरे थी कि ये मूवी में सनी के साथ आयुश्मान खुराना भी दया देंगे, हलाकि खबरे ये भी थी कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट को लेक अपिशली हामी नहीं भरी है, ताजा जानकर ये है कि आयुश्मान ने फिल्म छोड़ दी है, फिल्म में आयुश्मान अपने रोल को लेकर अस्वंजस में थे, यही उनके फिल्म को छोड़ने का कारण बताया जा रहा है, मिद्डे ने सोर्स के हवाले से खबर शापी है, इसमें उन्होंने लिखा, मेकर्स ने बार्डर की सीक्वल में आयुश्मान को सोल्जर के रोल के लिए अप्रोच किया था, फिल्म पर साथ काम करने के लिए मेकर्स और आयुश्मान दोनों ही एक्साइटेट थे, फिल्म में सनी देओल लीड डूल में थे, मगर पर को लेकर शूर नहीं थे, आयुश्मान खुराना हमेशा हट कर फिल्म में करने के लिए जाने चाते हैं, उनकी इमेज ही कुछ अलग पर फिल्म बनाने वाली बन गई है, उधर सनी देओल की अलग लेवर पर फैन कॉलेंग है, शाहिद यही वज़ा है कि आयुश्मान बार् प्रोडक्शन पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है, मेकर्स कोई जल्दबाजी नहीं करना चाते, बॉर्डर को जेपी दक्ता ने डिरेक्ट किया है, बॉर्डर 2 को अनुराग सिंग बनाएंगे, उन्होंने अक्षे की फिल्म केसरी डिरेक्ट की थी, इसके अलावा वो अकेले थल्द सेना ने नहीं लड़ी थी, बलकि जल और वायो सेना ने भी लड़ी थी, बॉर्डर 2 में इसे ही दिखाया जाएगा, खबर यह है कि फिल्म का शूट इस साल के अंत में शुरू होगा, हाला कि मेकर्स की तरफ से इस पर कोई ऑफिसल जानकारी नहीं आई है, यह फिल्म 23 दिसमबर 2026 को सिनमा घरों में रिलीज होगी, बॉडर 2 के पहले आयुशमान ने मेगना गुलजार की भी फिल्म छोड़ी है, बिड़े की रिपोर्ट के मताबक मेगना की इस फिल्म की डेट्स, आयुशमान की डेट्स के साथ माच नहीं हो रहे थी, इस दे वो इसे नहीं कर पाए, इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि इस प्रिक्टर का टेंटिटिफ टाइटल दाइरा रखा गया है, इस साल के अंत में ये फ्लोर पर आ जाएगी, पर इसी वक्त आयुशमान का युएस टूर भी है, रिपोर्ट के मताबिक मेगना की फिल्म इस पर अभारत होगी, इस मामले पर आगे रूबी अपडेट आएगा, हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे, आप इस मसले पर क्या कहना चाहते हैं, कॉमेंट में बताइएगा, सारी जनकारी मेरी साथी में एक ना ने जुटाए थी, मेरा नाम सोनल है, सिनमा से ट्रेट आ आप डेट्स लेने के आप लेलन टॉप सनमा पर आते रहें, शुक्रिया